नेक्स्ट क्वेश्चन 2010 का सवाल है। Question says an engine pumps water through a hose pipe, water passes through the pipe and leaves it with the velocity of 2 meter per second. Mass per unit length of water in the pipe is 100 kilogram per meter. सवाल ये what will be the power of the engine. हमारे ऑप्शन है 100 वॉट, 200 वॉट, 400 वॉट या फिर 800 वॉट। नाउ इस सवाल में डायरेक्टली जो हम क्लासेस में बात करते हैं, डायरेक्टली आप एक फार्मूला यूज़ कर लेते हैं, तो फार्मूला यूज़ कर सकते हैं। सो, पहले मैं आपको फार्मूला बताता हूँ, यूज़ करके आंसर निकालते हैं और उसके बाद उस फार्मूले को एक बार डिराइव करके भी देख लेंगे कि वो फार्मूला आया कैसे। सो, इस केस में हम डायरेक्ट फार्मूला यूज लिख सकते हैं कि पावर जो अपनी यहाँ पावर दी हुई है that will be equal to mu multiplied by V cube, और म्यू है आपका मास पर यूनिट लेंथ और वी आपकी वेलोसिटी है। नाउ इसको डायरेक्ट आप यूज़ करेंगे तो पावर है आपका जो म्यू दिया हुआ है वो है 100 kilogram per metre multiplied by V, V उसकी 2 है, सो इसका 2 का क्यूब, सो अपनी पावर जो है वो 800 वॉट आ गई। So that means option number D 800 watt will be the right answer. अब एक बार ये देख लेते हैं कि फॉर्मूला आया कहाँ से जिसको हमने इस्तेमाल किया है। नाउ ये अपने को पता है कि पावर को लिखेंगे हम एफ डॉट वी। इस केस में आपका एफ जो है वो कांस्टेंट नहीं है, यहाँ पे वेरिएबल मास वाली कहानी हो रही है, तो हम यहाँ पे एफ की कहानी यहाँ कर लेते हैं। सो हम एफ को लिखोगे, हम लिखेंगे F will be equal to D P by D T, और इसको हम लिख सकते हैं D P by D T, और उसको हमने लिखा एम वी, एम और वी, इसको आपको प्रोडक्ट रूल लगाएंगे तो इसे हम लिख सकते हैं M multiplied by D V by D T plus V multiplied by D M by D T. अब वेरिएबल मास का सवाल है, ये वाली टर्म हम जीरो कर देंगे और यहाँ पे इसको यूज़ करेंगे तो एफ को हम लिख सकते हैं यहाँ पे, तो आपकी पावर हो गई V multiplied by D M by D T multiplied by V. Now D M by D T जो टर्म है ये आपका जब मास वेरी कर रहा हो, इन सिनेरियो जो इस ये सवाल ये जो सवाल था इसमें हमें मास पर यूनिट लेंथ दिया हुआ है, तो इसी को अगर हम डी एक्स से मल्टीप्लाई करें, डी एक्स से डिवाइड करें, सो आपकी जो पावर है वो बन जाएगी, दोनों को एक साथ ले आते हैं, so it will be V square multiplied by D M divided by D X multiplied by D X by D T. Right now इस D X by D T को हम एक और वेलोसिटी लिख सकते हैं, सो आपकी जो पावर है वो हो गया V cube multiplied by D M divided by D X, और इस D M by D X को हमने यहाँ पे म्यू से डिनोट किया है। सो बेस्ड ऑन दिस ये वाला अपना फॉर्मूला आ गया जिसको हमने यहाँ डायरेक्टली इस्तेमाल किया है। सो, हम ये कह सकते हैं इस सवाल के लिए option number D 800 watt will be the right answer.